Hello everyone, welcome back to my channel. So आइए आज की इस वीडियो में maths के इस क्वेश्चन को हम सिंप्लीफाई करते हैं। तो क्वेश्चन देखने में काफ़ी डिफिकल्ट लग रहा है, बट ये क्वेश्चन बहुत ही कम सेकंड में आप बना सकते हो। क्वेश्चन को देखते ही इसका आंसर आप दे सकते हो। तो ट्रिक क्या है वो हम यहाँ पे समझते हैं। तो ट्रिक को समझने से पहले आप ये समझे कि इस क्वेश्चन में जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ कब आपको अप्लाई करना है। तो क्वेश्चन को यहाँ पे देखिए कि क्वेश्चन में अंश जो दिया हुआ है नोमिनेटर सारे के सारे क्या है भाई, वन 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 है, है ना। यानी कि नोमिनेटर क्या है, एक समान है, नोमिनेटर क्या है, एक समान है। और नीचे जो मल्टीप्लाई का जो अंतर है, देखिए मल्टीप्लाई का जो अंतर डिनोमिनेटर में दिया हुआ है सारा का सारा एक समान है, है ना। सारा का सारा क्या है भाई, एक समान है। तो ये दो कंडीशन है और ये सारे के सारे क्या है, प्लस में है, है ना। सारे के सारे क्या है भाई, प्लस में है। तो ये तीन कंडीशन हो गया। तो तीन कंडीशन रहेगा तभी आप ये रूल आप अप्लाई करना जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। ओके, तो ट्रिक क्या है वो मैं आपको चलिए मैं बता देता हूँ। तो ट्रिक ये है भाई कि आपको सबसे पहले यहाँ पे काउंट करना है कि टर्म कितने हैं। एक टर्म ये हो गया, दो टर्म, तीन टर्म, चार टर्म, पाँच टर्म, एक छः टर्म, है ना। यानी कि सिक्स टर्म टोटल हो गए हैं हमारे इस क्वेश्चन में। ओके, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सिक्स लिख लेना है, ठीक है। इसके बाद फर्स्ट टर्म का नीचे का जो मल्टीप्लाई दिया हुआ है इसका फर्स्ट डिजिट आपको लेना है। फर्स्ट डिजिट क्या है मल्टीप्लाई का, वन है, तो आपने यहाँ पे वन यहाँ पे लिख लिया। उसके बाद मल्टीप्लाई का चिन्ह दे देना है। उसके बाद लास्ट टर्म का, लास्ट टर्म का, लास्ट टर्म का डिनोमिनेटर में यानी कि हर में जो लास्ट डिजिट है उसको आपको यहाँ पे इंटू के रूप में आपको लिख लेना है। सो इस प्रकार इससे आप सोल्व कर दो, यही इस इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो वन इंटू थर्टीन थर्टीन होता है, तो इस प्रकार सिक्स बाई थर्टीन इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। Okay, so I hope video समझ में आया हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे शेयर कीजिएगा। Okay, so thank you.